जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Career Point पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए सामान्य विज्ञान के top thirty question, very very important. और आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन है वो आपके सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। जैसे कि आप तैयारी करें RRC group D के लिए, SSC के एग्जाम्स के लिए या UPSI यूपी पुलिस के लिए तैयारी कर रहे हैं, सभी एग्जाम्स के लिए क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो इस वीडियो को लास्ट तक लगाइए और प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में नीचे जरूर लगाइएगा, ताकि आपके जितने भी डाउट है वो साथ साथ क्लियर होते चलें। और वीडियो के लास्ट में हमें कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे अपने सभी दोस्तों में, जितना भी आप जितने भी दोस्त हैं आपके सभी के साथ में शेयर करें। और अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार Career Point पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेंगे, ताकि आने वाली प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं आज की इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन। तो चलिए देखिए पहला क्वेश्चन देखिए आज का, क्वांटम सिद्धांत किसने दिया था? तो देखिए किसने दिया था, सही आंसर होगा मैक्स प्लांक। ठीक है, क्वांटम सिद्धांत जो है मैक्स प्लांक के द्वारा दिया गया था। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, डायनेमो का आविष्कार किसने किया था? सही आंसर क्या होगा, कमेंट करिए। सही आंसर डायनेमो का आविष्कार किसने किया था? तो देखिए माइकल फेराडे आपका सही आंसर होगा यहाँ पे, option B right answer. Dynamo का आविष्कार देखिए माइकल फेराडे के द्वारा किया गया था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार किसने किया था? प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो देखिए इसका सही आंसर होगा जॉन गुटेनबर्ग। ठीक है, ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार जॉन गुटेनबर्ग के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से रडार का आविष्कार किसने किया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रडार का आविष्कार किसने किया था? तो देखिए इसका सही आंसर होगा अल्बर्ट टेलर। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा, रडार का आविष्कार अल्बर्ट टेलर के द्वारा किया गया। अगला क्वेश्चन है, अमेरिकी भौतिक शास्त्री सैमुअल गुथरी ने किसकी खोज की थी? तो देखिए अमेरिकी भौतिक शास्त्री सैमुअल गुथरी के द्वारा किसकी खोज की गई थी? सही आंसर होगा क्लोरोफॉर्म। ठीक है, सैमुअल गुथरी के द्वारा जो है देखिए क्लोरोफॉर्म की खोज की गई थी। ये एक भौतिक शास्त्री थे अमेरिका के। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मैडम क्यूरी ने निम्न में से किसकी खोज की थी? तो देखिए मैडम क्यूरी के द्वारा किसकी खोज की गई? सही आंसर होगा रेडियम। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। मैडम क्यूरी ने जो है रेडियम की खोज की थी। अगला क्वेश्चन है, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? पेनिसिलिन की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो इसका सही आंसर होगा अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। ठीक है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा पेनिसिलिन की खोज की गई। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, परमाणु के नाभिक की खोज किसने की थी? तो देखिए परमाणु के नाभिक की खोज किसने की थी? सही आंसर होगा रदरफोर्ड। ठीक है, परमाणु के नाभिक की खोज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए परमाणु के नाभिक की खोज रदरफोर्ड के द्वारा की गई। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा रदरफोर्ड। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो देखिए आधुनिक आवर्त नियम का प्रतिपादन किसने किया था? सही आंसर होगा मोस्ले। ठीक है, मोस्ले के द्वारा आधुनिक आवर्त नियम का प्रतिपादन किया गया। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा मोस्ले। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोजन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? हाइड्रोजन की खोज देखिए किस वैज्ञानिक के द्वारा की गई थी? सही आंसर होगा हेनरी कैवेंडिश। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। हाइड्रोजन की खोज हेनरी कैवेंडिश के द्वारा की गई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन है, गामा किरणों की खोज किसने की थी? तो देखिए गामा किरणों की खोज किसने की थी? हेनरी बेकुरल ने। ठीक है, गामा किरणों की खोज हेनरी बेकुरल के द्वारा की गई। ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा हेनरी बेकुरल। अगला क्वेश्चन है, सापेक्षता का सिद्धांत निम्न में से किसने दिया था? तो देखिए इसका सही आंसर होगा अल्बर्ट आइंस्टीन। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। सापेक्षता का सिद्धांत जो है अल्बर्ट आइंस्टीन के द्वारा दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, पोलियो के टीके की खोज किसने की थी? तो देखिए इसका सही आंसर होगा जॉन ई साल्क। ठीक है, पोलियो के टीके की खोज जॉन ई साल्क के द्वारा की गई। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा जॉन ई साल्क। अगला क्वेश्चन है, रक्त समूह की खोज किसने की थी? तो देखिए इसका सही आंसर होगा लैंडस्टीनर। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, रक्त समूह की खोज लैंडस्टीनर के द्वारा की गई। अगला क्वेश्चन है, टीबी रोग में लगने वाले बीसीजी के टीके की खोज किसने की थी? तो देखिए इसका सही आंसर होगा एडवर्ड कैलमिटी व कालमेट ग्यूरिन। ठीक है, ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। टीबी रोग में देखिए बीसीजी का टीका लगाया जाता है, जो बीसीजी का टीका है इसकी खोज एडवर्ड कैलमिटी व कालमेट ग्यूरिन के द्वारा की गई थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कोशिका की खोज किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोशिका की खोज किसने की थी? तो देखिए इसका सही आंसर होगा रॉबर्ट हुक। ठीक है, कोशिका की खोज जो है रॉबर्ट हुक के द्वारा की गई थी। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, कोशिका में केंद्रक की खोज किसने की थी? कोशिका में केंद्रक की खोज देखिए किसने की थी? रॉबर्ट ब्राउन ने। ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा, रॉबर्ट ब्राउन के द्वारा देखिए कोशिका में केंद्रक की खोज की थी। अगला क्वेश्चन देखिए, चेचक के टीके की खोज किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चेचक के टीके की खोज किसने की थी? तो देखिए इसका सही आंसर होगा एडवर्ड जेनर। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? देखिए सही आंसर होगा लुई पाश्चर। ठीक है, रेबीज के टीके की खोज लुई पाश्चर के द्वारा की गई। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विषाणु की खोज किसने की थी? तो देखिए इसका सही आंसर होगा इवानोवस्की। ठीक है, विषाणु की खोज इवानोवस्की के द्वारा की गई। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, इवानोवस्की। अगला क्वेश्चन है, स्टेथोस्कोप का आविष्कार किसने किया था? तो देखिए इसका सही आंसर होगा लेनेक। ठीक है, स्टेथोस्कोप का आविष्कार लेनेक के द्वारा किया गया। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा, लेनेक। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर की कुल कितनी हड्डियां होती हैं? देखिए हड्डियों की संख्या कुल कितनी होती है मानव शरीर में? तो सही आंसर होगा 206, 206 कुल हड्डियां होती हैं मानव शरीर के अंदर। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। अगर आपसे यहाँ पे पूछ लिया जाए नवजात शिशु के अंदर कितनी हड्डियाँ होती हैं, तो वहाँ पे आपका सही आंसर होगा 300। ठीक है, नवजात जो शिशु होते हैं उनके अंदर हड्डियों की संख्या होती है 300 और जो मानव होता है उसके अंदर होती है 206। अगला क्वेश्चन देखिए, चलिए क्वेश्चन आ भी गया है तो देखिए नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या लगभग कितनी होती है? तो सही आंसर होगा 300। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या कुल 300 होती है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? सही आंसर होगा 12। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शरीर की सर्वाधिक प्रबल अस्थि है। तो देखिए शरीर की सबसे अधिक प्रबल अस्थि कौन सी होती है? सही आंसर होगा जबड़े में। ठीक है, जबड़े की जो अस्थि होती है शरीर की सबसे प्रबल अस्थि होती है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा, जबड़ा। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? सही आंसर होगा दूरी। किसकी है? डिस्टेंस। याद रखिए प्रकाश वर्ष जो है वो इकाई है डिस्टेंस की, दूरी की। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन है? सही आंसर होगा इंसुलिन। इंसुलिन क्या है? एक हार्मोन। ऑप्शन सी आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सी ग्रंथि इंसुलिन निस्सारण के लिए उत्तरदायी है? सही आंसर होगा अग्नाशय। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। अग्नाशय ग्रंथि इंसुलिन निस्सारण के लिए उत्तरदायी है, याद रखिए, इंपॉर्टेंट है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? फ्रेंड्स फटाफट कमेंट करिए, आंख के किस हिस्से पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है?
इसका सही आंसर हो जाएगा रेटिना। याद रखिए आंख के रेटिना हिस्सा पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है सदैव। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। आपको कमेंट करके बताना फ्रेंड्स, आंख के हिस्से पर रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है वो प्रतिबिंब बनता कैसा है, ठीक है। एक बार फिर से रिपीट करें फ्रेंड्स, आंख के रेटिना पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है वो कैसा बनता है, आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। यह आज का आपका क्वेश्चन है, ठीक है, कमेंट करके जरूर बताना है कैसा प्रतिबिंब बनता है, क्योंकि एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है। चलिए आज का आखिरी क्वेश्चन कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट वो भी। मानव नेत्र में उपस्थित रेटिना में रंगों में विभेद के लिए उपस्थित होता है। तो देखिए मानव नेत्र में उपस्थित रेटिना में रंगों में विभेद के लिए क्या उपस्थित होता है? सही आंसर होगा कोन्स। कौन सा कोन्स उपस्थित होता है मानव नेत्र के अंदर रेटिना में रंगों में विभेद के लिए। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड्स, याद रखिए रंगों में विभेद के लिए मानव नेत्र में कोन्स उपस्थित होता है रेटिना के अंदर, ठीक है, याद रखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन ए कोन्स सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। आई होप आपको क्वेश्चन अच्छे लगे हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को जल्दी से लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ, फेसबुक व्हाट्सएप टेलीग्राम सभी जगह फटाफट शेयर कर दीजिए और अपना फीडबैक दीजिए फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसी लगी, क्वेश्चन कैसे लगे, कमेंट करके जरूर बताना फीडबैक में, ताकि हम आपको और अच्छे से वीडियो प्रोवाइड कर सकें। तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दें और दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगेगी ये भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। और फ्रेंड्स जो भी साथी हमारे नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं हमारे चैनल पर, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को ऑन जरूर कर लीजिएगा ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक जल्द से जल्द पहुंचे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।